हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम बैक. मैं Ankit Gohil आप सबका स्वागत करता हूं। आज हम स्टैंडर्ड इलेवेंथ के सब्जेक्ट Computer में चैप्टर नंबर सिक्स लिनक्स के practical के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर हम practical कैसे कर सकते हैं। तो लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम के प्रैक्टिकल्स के लिए हम स्टार्ट करते हैं कि लिनक्स डेस्कटॉप के ऊपर राइट क्लिक करो और Terminal विंडो को वहाँ से ओपन करो। तो जैसे ही आप डेस्कटॉप के ऊपर राइट क्लिक कर रहे हो तो आपको वहाँ पे ओपन Terminal का मैसेज दिख रहा है, या फिर आप शॉर्टकट की control plus alter plus T button press कर कर आप वहाँ पे Terminal विंडो भी ओपन कर सकते हो। राइट क्लिक करने के बाद ओपन Terminal पे प्रेस किया तो आपको यहाँ पे स्क्रीन दिख रही है कि हमने लिनक्स में Terminal विंडो ओपन कर लिया है, जहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे Terminal की लाइन दिख रही है zen at the rate Ankit colon symbol और टिल साइन के साथ डॉलर सिंबल भी आपको वहाँ पे दिख रहा है। That is your command line आपको Linux Terminal की विंडो में दिख रही है। तो यहाँ पे Terminal विंडो में जो आप एक लाइन देख रहे हो कि zen at the rate Ankit, that means जो ZEN लिखा हुआ है वो हमारे यहाँ ये यूज़र नेम है। हमारे सिस्टम का जो हम यूज़र नेम्स रखेंगे वो हम यहाँ पे सबसे पहले देखेंगे। फिर यूज़र नेम के बाद एट द रेट का सिंबल होगा और उसके बाद जो अंकित वर्ड लिखा हुआ है वो अंकित वर्ड हमारे Computer सिस्टम का नाम है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि लिनक्स में सबसे पहले हम basic कमांड का यूज़ कैसे करें। तो basic कमांड के लिए सबसे पहला कमांड है हमारे पास डेट कमांड। तो हम लिखेंगे D A T E date और एंटर प्रेस करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकोगे कि सिस्टम की जो भी करंट डेट एंड टाइम होगी वो वहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगा। डेट कमांड के बाद हम यहाँ पे दूसरा कमांड यूज़ करेंगे कि सी ए एल, यानी कि कैलेंडर पर्पज़ के लिए हम यहाँ पे सी ए एल कमांड का यूज़ करेंगे। और हम एक यहाँ पे आ, साथ में एक आर्ग्यूमेंट भी पास आउट कर रहे हैं कि C A L two zero one four. तो आप यहाँ पे देख सकोगे कि टू थाउजेंड फोर्टीन का पूरा ईयर का कैलेंडर आप यहाँ पे डिस्प्ले कर सकते हो। तो आप पर्टिकुलर सी ए एल के साथ कोई भी ईयर अगर लिख रहे हो तो वो पूरे ईयर का वहाँ पे कैलेंडर डिस्प्ले करेगा। हमारी Terminal विंडो की स्क्रीन यहाँ पे फिलअप हो गई है, तो इसको इरेज करने के लिए तो हम यहाँ पे क्लियर कमांड का यूज़ करेंगे। तो हम यहाँ पे लिखेंगे सी एल ई आर। तो जैसे ही एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे अपनी पूरी स्क्रीन वहाँ पे इरेज हो जाएगी और जो भी अपनी कमांड लाइन थी वो वापस से टॉप पे ऊपर आ जाएगी। फिर हम अगेन सी ए एल कमांड का यूज़ करते हैं विथ अनदर आर्ग्यूमेंट। तो हम यहाँ पे लिखेंगे सी ए एल ज़ीरो फाइव और टू थाउजेंड ट्वेंटी वन। तो ये कमांड के थ्रू हम वहाँ पे डिस्प्ले करा सकते हैं पर्टिकुलर ईयर के पर्टिकुलर मंथ का सिर्फ कैलेंडर वहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगा। यानी कि मैंने यहाँ पे C L zero five two zero two one लिखा हुआ है, डेट मीन्स दो हज़ार इक्कीस का फिफ्थ मंथ का कैलेंडर मुझे यहाँ पे सिर्फ वो डिस्प्ले करेगा।
तो इस हिसाब से आपको अलग अलग आर्ग्यूमेंट भी पास करनी हो तो सी एल कमांड के साथ आप अलग अलग आर्ग्यूमेंट भी पास कर सकते हो। ओके, फिर हम यूज़ कर रहे हैं next basic command B C command. तो बी सी कमांड जैसा हमने एंटर करेंगे, बी सी कमांड लिखने के बाद हम जैसे ही एंटर करेंगे अब वहाँ पे सीधा कैलकुलेटर वाली Terminal विंडो वहाँ पे ओपन हो जाएगी। यहाँ पे आपको जो भी बेसिक ऑपरेशन करवाना हो बेसिक ऑपरेशन आप यहाँ पे करा सकते हो, यानी कि कोई भी अरिथमेटिक ऑपरेशंस ले लो थ्रू आउट द एक्सप्रेशन के साथ, सारे कोई भी न्यूमेरिक आर्ग्यूमेंट के साथ आपको अगर कैलकुलेशन करना है तो वो सारा आप यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हो। फाइनली जब आपके कैलकुलेटर का काम खत्म हो जाता है, आपको इस विंडो से बाहर निकलना है, तो बाहर निकलने के लिए आपको कीबोर्ड से प्रेस करना पड़ेगा कंट्रोल प्लस डी, तो आप वापस से Terminal वाली लाइन के ऊपर आ जाओगे। तो जैसे आप कीबोर्ड पे कंट्रोल प्लस डी प्रेस करते हो, आप वापस से देख सकोगे कि वहाँ पे एक Terminal वाली लाइन वहाँ पे डिस्प्ले हो रही है। फिर नेक्स्ट हमारा बेसिक कमांड है इको कमांड। इको कमांड क्या करेगा कि इको के बाद आप जो भी कुछ लिखोगे वो same to same as a message आपको डिस्प्ले करेगा। जैसे सी लैंग्वेज के अंदर प्रिंटएफ कमांड करता था कि डिटो वही वर्ड वो आपको एज अ मैसेज डिस्प्ले कराता था, तो वैसे ही यहाँ पे इको कमांड भी क्या कर रहा है कि इको के बाद आपने जो भी कुछ लिखा होगा वैसा मैसेज आपको वहाँ पे Terminal विंडो के अंदर वो डिस्प्ले करके देगा। ओके, इको कमांड के बाद हम यूज़ कर रहे हैं वहाँ पे क्लियर कमांड। तो हमारी Terminal विंडो के ऊपर हमने जो भी Commands यूज़ किए थे विथ रिजल्ट्स वो सारे वहाँ पे इरेज हो जाएंगे, यानी कि हमारी Terminal विंडो सारी वहाँ से क्लियर हो जाएगी। फिर नेक्स्ट हम यहाँ पे अपने बेसिक कमांड के अंदर हम डायरेक्टरी यानी कि फोल्डर अगर क्रिएट करना हो तो फोल्डर कैसे क्रिएट करेंगे वो देखेंगे। तो हमें Linux Terminal विंडो में एक नया फोल्डर यानी कि डायरेक्टरी क्रिएट करने के लिए हमारे पास कमांड है mkdir। तो हमें यहाँ पे लिखना है mkdir और स्पेस करके हमें जो भी फोल्डर यानी कि डायरेक्टरी क्रिएट करनी है उसका नाम। तो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ साइंस, और जैसे ही एंटर प्रेस करूँगा तो अगर मेरी सिंटेक्स सही होगी तो वहाँ पे सक्सेसफुली साइंस नाम की एक डायरेक्टरी क्रिएट हो जाएगी। अदरवाइज अगर मैंने कमांड लिखने में गलती की होगी तो वहाँ पे मुझे सिंटेक्स एरर भी मिल सकती है। तो यहाँ पे मुझे सक्सेसफुली मेरी साइंस नाम की डायरेक्टरी क्रिएट हो गई है। अब मुझे साइंस नाम की डायरेक्टरी में जाके मुझे पर्टिकुलर कोई काम करना हो, यानी कि मुझे और एक डायरेक्टरी बनानी है या फिर मुझे फाइल सेव करनी है, तो साइंस नाम की डायरेक्टरी में जाने के लिए मैं कमांड यूज़ करूँगा cd यानी कि चेंज डायरेक्टरी, और मैं जो भी डायरेक्टरी में जाना चाहता हूँ उस डायरेक्टरी का नाम लिखूंगा। जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है cd स्पेस साइंस, और वो लिखने के बाद जैसे ही मैं एंटर प्रेस करूँगा तो आप देख सकते हो यहाँ की मुझे एक और स्लैश साइंस करके मुझे Terminal लाइन के अंदर एक टेक्स्ट एक्स्ट्रा मिल गई है। दैट मीन्स मैं अभी यहाँ पे मेरी प्रेजेंट वर्किंग डायरेक्टरी जो मेरी साइंस है उसके अंदर मैं फ़िलहाल अभी हूँ, और मुझे जो भी कुछ काम करना होगा वो काम मैं यहाँ पे साइंस नाम के डायरेक्टरी में अनदर डायरेक्टरी या फिर कोई एक्स्ट्रा फाइल्स मुझे सेव करनी हो तो मैं यहाँ पे उसको कर सकता हूँ, या फिर क्रिएट भी करनी हो तो क्रिएट भी कर सकता हूँ। ओके, फिर अपनी प्रेजेंट वर्किंग डायरेक्टरी में से मुझे बाहर आना हो, यानी कि मुझे एक स्टेप बैक जाना हो, मुझे कोई और डायरेक्टरी के अंदर काम करना हो जो ऑलरेडी मेरे डेस्कटॉप के ऊपर अवेलेबल है या फिर कुछ और डायरेक्टरी के अंदर अवेलेबल है, तो वो एक स्टेप बैक जाने के लिए मुझे कमांड यूज़ करना है यहाँ पे C D space dot dot. तो मैं जैसे ही एंटर प्रेस करूँगा तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैं एक स्टेप बैक चला गया, यानी कि मैं अपनी प्रेजेंट वर्किंग डायरेक्टरी से वापस अपनी Terminal लाइन पे आ गया। तो C D space dot dot command से आप यहाँ पे एक स्टेप बैक जा सकोगे। ओके, फिर अब मैं Linux Terminal के अंदर कोई फाइल क्रिएट करनी हो तो वो फाइल क्रिएट करने के लिए आप यहाँ पे कमांड यूज़ कर सकते हो vi, यानी कि हमारे एक टेक्स्ट एडिटर का यहाँ पे एक कमांड है। तो हम vi command के साथ यहाँ पे एक टेक्स्ट एडिटर ओपन करेंगे और vi space करके अपनी फाइल का नाम दे सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पे दिया है फाइल वन। तो vi space file one लिखकर जैसे ही आप एंटर प्रेस कर रहे हो, यहाँ पे आपको एक टेक्स्ट एडिटर वाली एक विंडो ओपन हो जाएगी, जिसके अंदर आपको जो भी टेक्स्ट लिखनी है वो टेक्स्ट यहाँ पे लिख सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ हेलो और एंटर प्रेस करके यहाँ पे लिखा अंकित। यहाँ पे अगर गलती कुछ हो रही है तो वो इरेज करने के लिए आप बैक स्पेस बटन का यूज़ नहीं कर सकते, आपको डिलीट की की मदद से जो भी कुछ गलती हुई है उस गलती को आप वहाँ से इरेज करा सकते हो, क्योंकि यहाँ पे बैक स्पेस यूज़ किया तो वहाँ पे एक्स्ट्रा कैरेक्टर्स आप इंसर्ट करा सकोगे, क्योंकि बैक स्पेस यहाँ पे काम नहीं करता इन अ Linux एडिटर। तो आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, जब भी आप कोई फाइल बना रहे हो तो फाइल बनाने के टाइम पे अगर गलती हो जाती है, टाइपिंग मिस्टेक हो जाती है, तो वो उसको इरेज करने के लिए आपको यहाँ पे डिलीट की की मदद से क्या करना पड़ेगा, जो भी करेक्शन करना हो वो वहाँ से डिलीट की की मदद से आपको करना पड़ेगा। फिर यहाँ पे जो भी कुछ टाइप करना था आपका टाइप होगा, इस फाइल में से बाहर निकलना है, आपको ये कंटेंट सेव करना है पर्टिकुलर फाइल के अंदर, तो आपको कमांड यूज़ करना है एस्केप सबसे पहले, देन आफ्टर शिफ्ट के साथ कॉलन प्रेस करोगे तो जो कर्सर आपका फाइल के अंदर जिस लाइन के ऊपर ब्लिंकिंग कर रहा था वो सीधा यहाँ पे नीचे स्टेटस बार यानी कि लास्ट लाइन के ऊपर आ जाएगा विद the symbol colon. और फिर उसके बाजू में आपको लिखना है वहाँ पे W Q that is write and quit, यानी कि जो भी कुछ कंटेंट आपने फाइल के अंदर लिखा हुआ है उसको वहाँ पे सेव कर दो, that is your write, write means यहाँ पे सेव करना है, यानी कि कंटेंट अपनी फाइल के अंदर सेव हो जाएगा, एंड क्यू मीन्स क्विट, यानी कि राइट करने के बाद उसको क्विट कर दो। तो फाइल वन के अंदर हम जो भी कुछ लिख रहे थे वो वहाँ पे फाइल वन के अंदर सेव हो जाएगा। और जब भी हमने बिगिनिंग के अंदर फाइल बना रहे थे तो उस कमांड के साथ हमने V I space file one यानी कि अपनी फाइल का नाम फाइल वन हमने ऑलरेडी दे ही दिया था, तो वो अगेन हमें पूछेगा नहीं। डब्ल्यू क्यू करके आप जैसे ही प्रेस कर रहे हो वापस आप Terminal विंडो के ऊपर आ जाओगे और जो भी कुछ कंटेंट मैंने लिखा हुआ था हेलो और अंकित, तो वो मेरी फाइल वन के अंदर मेरा सेव हो गया है। तो स्टूडेंट्स ये सारे थे अपने basic commands की जिसका आप यूज़ कर कर Terminal विंडो में आपका अपना अपना बेसिक काम यहाँ पे कर सकते हो, जैसे कि फोल्डर क्रिएट करना हो, यानी कि डायरेक्टरी क्रिएट करनी हो, फाइल क्रिएट करनी हो, फाइल पे कुछ भी वर्किंग करना हो, तो वो सारा कुछ काम वहाँ पे आप ये बेसिक कमांड का यूज़ करके आप कर सकते हो। और भी बहुत सारे कमांड्स है, जैसे कि आर एम डायरेक्टरी का आप यूज़ करोगे, आर एम डी आई आर, तो डायरेक्टरी को डिलीट करना हो तो वो आप वहाँ पे डिलीट भी कर सकते हो। मल्टीपल डायरेक्टरीज क्रिएट करनी हो तो एम के डी आई आर और स्पेस के साथ जितनी भी डायरेक्टरी क्रिएट करनी हो सारी डायरेक्टरीज का नाम इंक्लूडिंग स्पेस आप वहाँ पे कर सकते हो। तो वन बाय वन सारी डायरेक्टरीज वहाँ पे क्या होती जाएगी, क्रिएट होती जाएगी। दैट्स द बेसिक कि वो सब आपको पता होगा, टेक्स्ट के अंदर वो सारा कुछ लिखा हुआ है अपनी बुक के अंदर, तो वहाँ से देखकर आप वहाँ पे थोड़ा प्रैक्टिस अपने आप भी कर सकते हो। तो ये बेसिक कमांड जो मेन थे हमारे प्रैक्टिकल्स के जो यूजेबल थे वो सारे कमांड्स हमने आज देखे। तो आई होप ये सारे कमांड्स के बारे में जो कुछ भी आपको बताया गया वो आपको यहाँ पे आज समझ में आ गया होगा। नाउ हमने यहाँ पे बेसिक कमांड्स के अंदर देखा कि Linux Terminal में हम फाइल कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो हमने vi कमांड के साथ हमने एक फ़ाइल क्रिएट करी। तो चलिए अभी हम अगेन एक फोल्डर क्रिएट करेंगे जिसके अंदर हम अपना सारा कंटेंट्स वहाँ पे सेव करेंगे। तो सबसे पहले फोल्डर क्रिएट करने के लिए हम यहाँ पे कमांड यूज़ करेंगे M K D I R, okay, and then after वहाँ पे अ, अपने फोल्डर का नाम लिखेंगे। मैंने यहाँ पे ऑलरेडी अपना फोल्डर क्रिएट करके रखा हुआ है, तो मैं यहाँ पे फोल्डर क्रिएट नहीं कर रहा हूँ। मैं सीधा अपने फोल्डर के लिए अंदर जाने के लिए मैं यहाँ पे अपना सी डी कमांड का यूज़ करूँगा, दैट इज़ अ सी डी और स्पेस करके 11 कॉमर्स जो मेरा फोल्डर है जिसके अंदर मैंने सारे कंटेंट्स ऑलरेडी टाइप करके रखे हुए हैं। तो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ सी डी स्पेस 11 कॉमर्स और जैसे ही एंटर प्रेस किया तो मैं यहाँ पे अपनी डायरेक्टरी के अंदर एंटर हो गया हूँ। यहाँ पे हम बात कर रहे थे कि हम vi कमांड के साथ एक अपनी फाइल क्रिएट करी है और उस फाइल के ऊपर हमें कुछ वर्किंग करना हो तो उसके लिए हम यहाँ पे किस हिसाब से काम करेंगे। तो हमने यहाँ पे ऑलरेडी फाइल के अंदर कंटेंट्स और एक फाइल क्रिएट करके रखी हुई है। तो हम यहाँ पे सीधा एक कमांड ही लिखेंगे कि vi space prg1। तो यहाँ पे prg1 वो मेरी फाइल का नाम है जिसके अंदर मैंने सारा कुछ डेटा एंटर करके रखा हुआ है, यानी कि मैंने कंटेंट्स वहाँ पे ऑलरेडी टाइप करके रखे हुए हैं। तो मैं यहाँ पे कमांड लिख रहा हूँ vi space prg1 और एंटर प्रेस कर रहा हूँ। तो आप वहाँ पे देख सकोगे क्योंकि यहाँ पे मैंने 6 लाइन टाइप करके रखी है जो हमारी बुक के अंदर एज ए practical हमारे पास है। तो वही सारे कंटेंट्स ऑलरेडी हमने टाइप करके यहाँ पे रखे हुए हैं। तो अलग-अलग फील्ड के साथ आप यहाँ पे देख सकते हो कि जैसे कि फर्स्ट लाइन हम रीड करें तो two zero zero one three comma Vaidehi comma Sanjay comma Shah comma sector 23 etcetera and etcetera. तो ये कंटेंट्स मैंने ऑलरेडी टाइप करके रखा हुआ है। अब इस कंटेंट से मैं बाहर जाऊंगा और ये जो कंटेंट लिखा हुआ है उस कंटेंट के ऊपर मुझे अब सम बेसिक ऑपरेशंस करने हैं। तो उस बेसिक ऑपरेशन मैं कैसे कर सकता हूँ वो यहाँ पे हम देखेंगे। यानी कि मुझे यहाँ पे पर्टिकुलर फाइल के डेटा के ऊपर वर्टिकली एंड हॉरिजॉन्टली क्या करना है, कुछ फील्ड को कट करना है। तो वो कैसे करना है वो हम देखेंगे। तो इस फाइल के साथ मुझे बाहर जाना है, तो बाहर जाने के लिए मैं एस्केप दबाऊंगा और एस्केप के बाद शिफ्ट के साथ कॉलन प्रेस करके मैं करूंगा W Q and press enter. तो मैं वहाँ पे अपनी Terminal विंडो में वापस आ रहा हूँ। मेरे जो फाइल के अंदर मैंने जो कंटेंट लिखे हुए थे उस कंटेंट को मुझे हॉरिजॉन्टली कट करना है। ओके, तो उस कंटेंट को हॉरिजॉन्टली कट करने के लिए मैं यहाँ पे कौन-कौन से कमांड यूज़ करना है तो वो कमांड हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। जैसे कि मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ कि head minus three P R G one, that means उसका मतलब क्या रहा, तो कि हेड कमांड यहाँ पे क्या करेगा कि अपने फाइल के अंदर टॉप के ऊपर से हम जितनी भी लाइंस बोलेंगे उतनी लाइन वो हमें कट कर कर क्या करेगा वहाँ पे एज ए आउटपुट डिस्प्ले करेगा। यानी कि हेड कमांड का मतलब ही यही है कि जो भी हम नंबर ऑफ लाइंस रिक्वायरमेंट के अंदर लिखेंगे उतनी लाइंस वो हमें क्या करेगा एज ए आउटपुट में डिस्प्ले करेगा। तो मैंने यहाँ पे माइनस थ्री लिखा हुआ है, यानी कि मुझे टॉप के ऊपर से मुझे थ्री लाइंस वहाँ पे चाहिए, तो मुझे अपनी फाइल के अंदर से मुझे पहली तीन लाइन जो भी होगी वो वहाँ पे मुझे वो डिस्प्ले कराएगा। अगर वहाँ पे ब्लैंक लाइन भी होगी पहली तो मुझे वो ब्लैंक लाइन भी वहाँ पे वो क्या करेगा, डिस्प्ले करेगा। अगर बीच में भी होगी यानी कि सेकंड लाइन मेरी ब्लैंक होगी तो भी वो मुझे डिस्प्ले कराएगा। ओके, यानी कि बीच में अगर ब्लैंक लाइन भी आती है तो भी वो मुझे डिस्प्ले कराएगा। तो मैंने यहाँ पे कमांड लिखा है हेड स्पेस माइनस थ्री स्पेस अपनी फाइल का नाम that is P R G one. तो आप देख सकोगे एज ए आउटपुट के अंदर वहाँ पे मुझे पहली तीन लाइन मेरे कंटेंट में जो भी लिखी हुई थी मैंने वो यहाँ पे डिस्प्ले हो रही है। ओके, फिर उसके बाद मैं यहाँ पे लिखूंगा कि मुझे यहाँ पे मैंने हेड कमांड के साथ देखा कि मुझे टॉप के ऊपर से मेरी तीन लाइन मिली। अब मुझे बॉटम से मुझे दो या तीन लाइन चाहिए तो मुझे कौन सा कमांड यूज़ करना है। तो बॉटम से अगर मुझे कुछ लाइन डिस्प्ले करानी है तो बॉटम के लिए मेरे पास है यहाँ पे टेल कमांड। तो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ टेल माइनस टू और अपनी फाइल का नाम that is a P R G one. तो आप यहाँ पे देख सकोगे कि पी आर जी वन के अंदर लास्ट टू लाइन्स मेरी जो भी होगी वो यहाँ पे वो अगेन डिस्प्ले हो जाएगी। यानी कि इन शॉर्ट इतना समझना है कि हेड कमांड्स के साथ हम जो भी नंबर ऑफ लाइंस वहाँ पे एज ए आर्ग्यूमेंट में लिखेंगे वो आर्ग्यूमेंट्स वो मुझे टॉप के ऊपर से ला कर देगा और टेल कमांड के साथ जो भी हम वहाँ पे नंबर लिखेंगे वो नंबर मुझे वहाँ पे बॉटम से मुझे वो काउंट करके क्या करेगा अपने अंदर डिस्प्ले कराएगा। ओके, फिर नेक्स्ट हमने यहाँ पे देखा कि हेड कमांड और टेल कमांड के साथ हम अपनी फाइल को हॉरिजॉन्टली कट कैसे करना है वो हमने देखा।
अब वही फाइल के कंटेंट को हम यहाँ पे वर्टिकली कट करना चाहे तो वर्टिकली कट करने के लिए हम कौन से कमांड को यूज़ करना है तो वो हम देखेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे लिख रहे हैं क्लियर, ताकि ये जो सारा आउटपुट है वो वहाँ पे अगेन क्लियर हो जाए। तो हम यहाँ पे लिखेंगे क्लियर एंड प्रेस एंटर, तो जो भी आउटपुट था, जो भी Terminal में दिख रहा था, वो सारा कुछ यहाँ पे इरेज हो गया है। अब मुझे अपने फाइल के जो भी कंटेंट्स है वो कंटेंट को मुझे यहाँ पे वर्टिकली कट करना हो तो वर्टिकली कट करने के लिए हम यहाँ पे कैसे कमांड को यूज़ करेंगे, तो हम यहाँ पे लिख रहे हैं अपना command cut minus C space one to fifteen space अपनी फाइल का नाम that is a P R G one. तो स्टूडेंट्स यहाँ पे याद रखना पी आर जी वन जहाँ पे भी आपको दिख रहा है that is our file name. तो हर एक कमांड के अंदर पी आर जी वन अगर हम लिख रहे हैं तो वो हमारी फाइल का नाम है। तो जैसे ही हमने कमांड लिखा और एंटर प्रेस करेंगे तो हम एज ए आउटपुट के अंदर देख सकेंगे कि अपने कंटेंट के अंदर ये हमारा यहाँ पे जो भी आपको दिख रहा है आउटपुट वो वर्टिकली कट कर कर आया। और वर्टिकली कैसे आया, तो हमने लिखा हुआ है कट माइनस सी का मतलब यहाँ पे रहता है कि कैरेक्टर्स हमें काउंट करने हैं और कैरेक्टर्स काउंट करेंगे तो कितने कैरेक्टर्स हमें चाहिए, तो हमने वहाँ पे लिखा है वन डैश फिफ्टीन, यानी कि पहले पंद्रह कैरेक्टर एक से लेकर पंद्रह कैरेक्टर मुझे यहाँ पे डिस्प्ले कराने हैं। तो वेरी फर्स्ट कैरेक्टर से यहाँ स्टार्ट हो रहा है और जब तक पंद्रह कैरेक्टर नहीं होते तब तक पंद्रह कैरेक्टर तक वो हमें क्या करेगा, टेक्स्ट दिखाएगा, यानी कि पंद्रह कैरेक्टर तक वो हमें एज ए डिस्प्ले करा रहा है। और कट कमांड के थ्रू हम वहाँ पे बता रहे हैं कि मुझे कट करना है, पंद्रह कैरेक्टर हो जाए बाद में। तो ऐसे देख सकोगे आप यहाँ पे वन टू फिफ्टीन कैरेक्टर्स आप वहाँ पे डिस्प्ले पूरे हो रहे हैं। ओके, मगर यहाँ पे पूरा का पूरा जो भी हमारा एक्चुअली जो फील्ड थी वो फील्ड नहीं आ रही, क्योंकि एज अ आप अब्दुल के अंदर देखोगे तो वहाँ पे तीसरी फील्ड का जो भी फर्स्ट कैरेक्टर है वो वहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है। तो डेट मीन्स जितनी हमें फील्ड चाहिए उतनी फील्ड वहाँ पे नहीं मिल रही। तो अगर एग्जैक्ट हमें पहली दो फील्ड चाहिए या फिर बीच की दो फील्ड चाहिए, तीसरी चौथी चाहिए, वैसी अगर हमें चाहिए तो हमें कौन सा कमांड यूज़ करना है, तो हम वहाँ पे वो डिस्कस करें कि अगर मुझे पर्टिकुलर पूरी की पूरी फील्ड ही चाहिए तो वो फील्ड के लिए हम यहाँ पे यूज़ करेंगे command cut minus D space करके डबल कोट के अंदर डेलीमीटर का हम इंडिकेट करेंगे कि हमने दो फील्ड के बीच में कौन सा डेलीमीटर यूज़ किया है, कि that is a comma delimiter. फिर उसके बाद हम वहाँ पे लिखेंगे minus F that is for a field purpose, कि हमें फील्ड कट करनी है तो वो हमें लिखना ज़रूरी है। और वहाँ पे बाद में हम लिखेंगे कि हमें कौन-कौन से नंबर की फील्ड चाहिए, तो हम वहाँ पे लिखेंगे वन कॉमा टू, दैट इज़ मुझे पहली दो फील्ड चाहिए। और कौन सी फाइल में से, तो अपनी फाइल का नाम लिख रहे हैं वहाँ पे कि पी आर जी वन। तो जैसे आप वहाँ पे एंटर प्रेस करोगे तो जो पहली दो फील्ड थी वो पहली दो फील्ड आप वहाँ पे एज अ आउटपुट में देख सकोगे, वो एग्जैक्ट दो फील्ड यहाँ पे आपको दिखेगी। यहाँ पे पर्टिकुलर कैरेक्टर वाइज आपको फील्ड देखने को नहीं मिलेगी। ओके, तो यहाँ पे एज अ आउटपुट में आप देख सकोगे कि दो फील्ड पूरी की पूरी जो भी टेक्स्ट थी वो एज अ टेक्स्ट आप वहाँ पे डिस्प्ले करा रहे हो।
फिर यहाँ पे ये भी एक पॉसिबल है कि अगर हमें कुछ भी स्टार्टिंग के दो फील्ड चाहिए और बीच के अगर फोर्थ एंड फिफ्थ नंबर के फील्ड चाहिए तो वो हमें कैसे लेना है, तो वो भी हम यहाँ पे कमांड के थ्रू हम ले सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ पे कमांड टाइप कर रहे हैं कि कट माइनस डी स्पेस करके डबल कोट के अंदर हम लिख रहे हैं comma operator double quote over minus F और स्पेस करके टू कॉमा सेवन डैश और अपनी फाइल का नाम that is a P R G one. तो हमने यहाँ पे कमांड लिखा हुआ है, उसका मतलब ये होता है कि हमने कट करना है, माइनस डी हम अपने डेलीमीटर के लिए यूज़ कर रहे हैं जो हमारी फाइल के अंदर हमने डेलीमीटर लिखा हुआ है कॉमा, तो दैट इज़ माइनस डी के लिए हम वहाँ पे इंडिकेट करा रहे हैं कि हमने यहाँ पे कॉमा डेलीमीटर यूज़ करा हुआ है। फिर माइनस एफ हम पर्टिकुलर फील्ड के लिए यूज़ कर रहे हैं कि हमें कौन सा नंबर की फील्ड चाहिए, तो उसके बाद हम वहाँ पे डिस्प्ले करा रहे हैं कि टू कॉमा सेवन डैश, यानी कि मुझे दूसरे नंबर की फील्ड चाहिए जो मेरी यहाँ पे फर्स्ट नेम एज अ है कि वहाँ पे मैं देख सकता हूँ कि वहाँ पे किसी भी स्टूडेंट्स का या फिर पर्टिकुलर डिटेल्स के अंदर वो मेरा फर्स्ट नेम रहता है, तो मुझे दो नंबर की फील्ड चाहिए। एंड देन आफ्टर वहाँ पे मैंने लिखा हुआ है कॉमा करके सेवन डैश, इसका मतलब यह रहता है कि सेवन्थ नंबर की फील्ड के साथ मुझे बाकी की सारी फील्ड चाहिए इंक्लूडिंग सेवन नंबर। तो यहाँ पे ऐसा आउटपुट में आप देख सकोगे कि जो मैंने कंटेंट फाइल के अंदर टाइप करी थी तो वहाँ पे मेरे सेकंड नंबर का कॉलम जो भी था वो वहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है, और बाद में जहाँ पे भी वो सेवन नंबर का कॉलम आएगा यानी कि मेरा जो एड्रेस है, सिटी का नाम जो मेरा है, वो सेवन के बाद जितने भी मेरे कॉलम होंगे वो सारे फील्ड मुझे वहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगी। तो यहाँ पे सेवन डैश का मतलब रहता है कि सेवन नंबर के बाद की सारी फील्ड मुझे वहाँ पे क्या करनी है, डिस्प्ले करनी है इंक्लूडिंग द सेवन्थ नंबर. ओके, तो इतना याद रखना है कि अगर बीच में से भी कोई फील्ड चाहिए तो आप इस कमांड का यूज़ करके भी आप पर्टिकुलर फील्ड को डिस्प्ले करा सकते हो, अदरवाइज सिर्फ नंबर ऑफ फील्ड्स वहाँ पे डिस्प्ले करा दो तो पर्टिकुलर उतनी फील्ड भी वहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगी। जैसे कि minus F two comma five comma seven, तो बस इतनी तीन फील्ड वहाँ पे डिस्प्ले होती जाएगी। ओके, फिर नेक्स्ट है हमारा शॉर्ट कमांड कि पर्टिकुलर फाइल के डेटा को अगर मुझे शॉर्टिंग लेना हो तो वो शॉर्टिंग करने के लिए मैं कौन सा कमांड यूज़ करूँगा, तो उसके लिए यहाँ पे है शॉर्ट कमांड। तो हम देखें कि कैसे करेंगे उसका यूज़। तो हमें लिखना है वहाँ पे शॉर्ट माइनस आर और स्पेस करके अपनी फाइल का नाम that is a P R G one. Okay, तो हम यहाँ पे एज अ आउटपुट में दिख रहा है कि हमें वहाँ पे अपने जो भी कंटेंट था वो कंटेंट वहाँ पे मुझे शॉर्टिंग के अंदर दिख रहा है। तो हमने हमारी फाइल के अंदर ऑलरेडी हमें पता है कि हमने जो भी कुछ डेटा लिखा हुआ है वो डेटा ऑलरेडी हमने वहाँ पे असेंडिंग ऑर्डर के अंदर तो हमने लिखा ही है। ओके, तो अगर हम वापस शॉर्ट के अंदर असेंडिंग ऑर्डर को फॉलो करेंगे तो हमें आउटपुट में एज ए रिजल्ट कुछ पता नहीं चलेगा, डिटो हमें जो भी टेक्स्ट जैसे लिखी थी वैसे ही हमें वहाँ पे डिस्प्ले होगी। दैट्स वाई हम यहाँ पे उसको रिवर्स ऑर्डर के अंदर क्या कर रहे हैं, डिस्प्ले कर रहे हैं। तो रिवर्स ऑर्डर के अंदर डिस्प्ले कराने के लिए हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं माइनस आर ऑप्शन। तो शॉर्ट माइनस आर और अपनी फाइल का नाम। तो जैसे आप वहाँ पे एंटर प्रेस करोगे तो आप यहाँ पे एज ए आउटपुट के अंदर देख रहे हो कि आपको वहाँ पे उसका रिवर्स ऑर्डर के अंदर आपको क्या मिल रहा है, एज ए आउटपुट आपको मिल रहा है, यानी कि डिसेंडिंग ऑर्डर के अंदर आप वहाँ पे अपना आउटपुट वहाँ पे एज ए देख सकते हो। ओके, अब मुझे पर्टिकुलर फील्ड को मुझे एज ए शॉर्टिंग करना हो तो पर्टिकुलर फील्ड को मुझे शॉर्ट करने के लिए कमांड है कि cut minus D double quote के अंदर मुझे लिखना है अपना डेलीमीटर, क्योंकि हम डेलीमीटर के लिए हम वहाँ पे माइनस डी यूज़ कर रहे हैं। फिर मुझे जो जो फील्ड को मुझे शॉर्टिंग करना हो उस फील्ड को शॉर्टिंग करने के लिए माइनस एफ और उस फील्ड का मुझे नंबर लिखना है। दैट इज़ मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है टू डैश फोर। तो तो यहाँ पे टू डैश फोर लिखा हुआ है, that means second third and fourth number की फील्ड यहाँ पे क्या करनी है, मुझे शॉर्ट करनी है। फिर बाद में लिखा हुआ है P R G one, that is कौन सी मेरी फाइल का नाम, दैट इज़ किस फाइल में से मुझे वो शॉर्टिंग कराना है, कौन से फील्ड को लेना है, that is P R G one में से मुझे लेना है। फिर पाइपलाइन सिंबल का यूज़ किया, दैट मीन्स और और वहाँ पे मैं शॉर्ट लिख रहा हूँ, दैट मीन्स यहाँ पे मैंने दो कमांड को क्या करा है, यहाँ पे कंबाइन कर रहा है। तो सबसे पहले जो कट माइनस डी वाली जो लाइन लिखी है वो सबसे पहले एग्जीक्यूट होगी। देन आफ्टर जो भी आउटपुट आएगा उस आउटपुट को शॉर्टिंग ऑर्डर में अरेंज करने के बाद हमें वो क्या करेगा, अपनी स्क्रीन के ऊपर वो डिस्प्ले करेगा। ओके, तो यहाँ पे जैसे ही कमांड मैंने कम्प्लीटली टाइप कर लिया और यहाँ पे मैं एंटर प्रेस कर रहा हूँ तो आप यहाँ पे देख सकोगे कि एज अ आउटपुट के अंदर मेरी जो second third and fourth number की जो फील्ड थी उस फील्ड पे मुझे यहाँ पे एज अ शॉर्टिंग करा हुआ दिख रहा है। That is very first alphabet से मुझे वहाँ पे एज अ मेरी जो सेकंड नंबर की फील्ड थी उसके मुताबिक जो भी अल्फ़ाबेट मेरा आता है उसके मुताबिक मुझे यहाँ पे एज अ आउटपुट दिख रहा है। तो यहाँ पे सेकंड नंबर की जो भी फील्ड में मेरा जो पहला कैरेक्टर था उसके मुताबिक वहाँ पे क्या हो रहा है, मुझे एज अ शॉर्टिंग मिल रही है और उसके साथ जो भी फील्ड अटैच थी यानी कि थर्ड एंड फोर्थ नंबर वो भी एज अ एक लाइन के अंदर मुझे वो डिस्प्ले वहाँ पे हो रहा है। तो सिंपली अगर पर्टिकुलर फील्ड को भी अगर आपको शॉर्टिंग करना हो तो भी आप वहाँ पे उसको शॉर्टिंग ईजिली यहाँ पे आप कर सकते हो। फिर नेक्स्ट कैरेक्टर कन्वर्जन अगर मुझे करना हो तो वो कैरेक्टर कन्वर्जन कैसे कर सकता हूँ, that means one type of replacement करना हो तो वो कैसे करना है। तो यहाँ पे कैरेक्टर कन्वर्जन के लिए मेरे पास कमांड है टी आर कमांड, लिनक्स के अंदर अवेलेबल है। तो यहाँ पे मैं कमांड लिखूंगा सी ए टी और अपनी फाइल का नाम that is a P R G one. फिर पाइपलाइन सिंबल का यूज़ कर रहा हूँ दैट इज़ अ और, और वहाँ पे कमांड लिखूंगा कि टी आर माइनस एस और स्क्वायर ब्रैकेट सिंगल कोट के अंदर मैं वहाँ पे लिख रहा हूँ कि डेलीमीटर को मुझे यहाँ पे रिप्लेस करना है, तो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है कॉमा फिर स्पेस करके सिंगल कोट के अंदर ब्रैकेट में मुझे जो वहाँ पे डिस्प्ले कराना है वो वहाँ पे मैं लिखूँगा। तो मुझे फ़िलहाल अभी ब्लैंक चाहिए, मुझे कोई भी वहाँ पे डेलीमीटर को यूज़ नहीं कराना है। तो मैं जैसे ही एंटर प्रेस करूँगा तो ऐसा आउटपुट में आप देख सकोगे कि मैंने जो हर एक फील्ड के अंदर मैंने वहाँ पे डेलीमीटर में कॉमा यूज़ किया था वो कॉमा वहाँ पे मैंने इरेज कर दिया है, क्योंकि वो मैंने क्या किया वहाँ पे कन्वर्ट कर दिया है कि ट्रांसलेट किया हुआ है कि कॉमा की जगह पर मुझे वहाँ पे कुछ भी नहीं चाहिए। तो वो सारा कुछ वहाँ पे क्या हो गया है, वहाँ पे सीधा निकल गया है। तो जो भी मैंने अपनी फाइल के अंदर कॉमा डेलीमीटर का यूज़ किया था वो वहाँ पे एज अ आउटपुट में आप देख सकोगे कि वो वहाँ से निकल गया है, यानी कि वो डिलीट हो गया है। ये जो भी आउटपुट है वो टेम्पररी पर्पज़ के लिए है। जो हमने शॉर्टिंग किया, जो हम यहाँ पे टी आर कमांड का यूज़ कर रहे हैं वो टेम्पररी है, एज आउटपुट में ही आपको दिखेगा। एक्चुअल फाइल के कंटेंट्स के अंदर यहाँ पे कोई भी चेंजेस आने वाला नहीं है। ओके, अगर हमें ऐसा करना है कि मुझे पर्टिकुलर जो भी मैंने डेलीमीटर यूज़ किया था उस डेलीमीटर के अंदर मुझे वहाँ पे कॉमा ऑपरेटर की जगह पर मुझे कोई और एक्स्ट्रा डेलीमीटर यूज़ करना है, यानी कि रिप्लेस करना है, कॉमा की जगह पर मुझे वहाँ पे लिखना है, आ, मैं कोई भी डेलीमीटर यूज़ कर सकता हूँ, जैसे कि मैं स्टार सिंबल हैस्ट्रिक का मुझे यूज़ करना हो तो मैं वहाँ पे जो भी मैंने ब्लैंक छोड़ी थी वो ब्लैंक की जगह पर मैं वहाँ पे लिख दूंगा हैस्ट्रिक, और जैसे ही एंटर प्रेस करूँगा तो एज अ आउटपुट के अंदर मेरे हर एक फील्ड की अंदर जहाँ पे भी मैंने कॉमा ऑपरेटर का यूज़ किया था वहाँ पे मुझे एज अ हैस्ट्रिक का सिंबल देखने को मिलेगा। तो जैसे यहाँ पे एंटर प्रेस करूँगा आप यहाँ पे देख सकोगे कि हर एक फील्ड के बाद एक हैस्ट्रिक का सिंबल यहाँ पे दिख रहा है। तो ऐसे ही करके आप जो भी डेलीमीटर यूज़ करना चाहो आप वहाँ पे एज अ डेलीमीटर यूज़ कर सकते हो with the help of T R command. Okay, तो ये थे चैप्टर नंबर सिक्स के बेसिक ऑपरेशंस। जो पर्टिकुलर फाइल के ऊपर आपको अगर वर्टिकली एंड हॉरिजॉन्टली कट करने हो तो आपको कैसे करना है वो आप वहाँ पे देख सकते हो। अगेन एक और कमांड की अगर हम बात करें तो यहाँ पे है हमारा एक ग्रेप कमांड कि जो पैटर्न मैचिंग करेगा, यानी कि पर्टिकुलर फाइल में आ, हम जो भी कुछ वर्ड लिखेंगे वो वर्ड अगर मैच करता है तो वो वहाँ पे एज अ डिस्प्ले कराएगा हमें रेड कलर की टेक्स्ट के अंदर। तो हमें वहाँ पे कमांड लिखना है कि ग्रेप और जो भी हमें वर्ड सर्च कराना हो वो वर्ड हमें वहाँ पे लिखना है कि जैसे कि एग्जांपल में हम बात करें तो हमने कमांड लिखा हुआ है ग्रेप स्पेस करके डबल कोट में हमने लिखा हुआ है जे ए एल डॉट फिर हैस्ट्रिक सिंबल का यूज़ कर कर हमने वहाँ पे लिखा हुआ है कैपिटल आई और डबल कोट ओवर करके हमें कौन सी फाइल में से ऐसा पैटर्न मैच करना हो तो हम वहाँ पे लिख रहे हैं पी आर जी वन करके। तो जैसे ही हम यहाँ पे एंटर प्रेस करोगे तो पी आर जी वन नाम की फाइल के अंदर जहाँ पे भी ये जे ए एल डॉट वन यानी कि आई मुझे वहाँ पे मिलेगा, वो कमांड मुझे वहाँ पे वो क्या करेगा एज अ रेड कलर की टेक्स्ट में मुझे वहाँ पे वो डिस्प्ले कर रहा है।
ओके, तो जैसे ही जो भी आपको वो जो भी वर्ड आपको पैटर्न मैच करानी हो वो पैटर्न मैच कराने के लिए आपको जस्ट यही चाहिए कि मुझे पूरा नाम नहीं पता, मुझे सिर्फ आधा सा थोड़ा याद है कि कुछ जे ए एल करके था मगर ये ऐसा कुछ था, तो आप temporary as a pattern matching करने के लिए कुछ आधा भी वर्ड लिख दो। इसलिए हमने यहाँ पे हैस्ट्रिक सिंबल का यूज़ करा हुआ है कि मुझे पूरा वर्ड तो नहीं पता मगर कुछ ऐसा कुछ है कि जे ए एल करके कुछ लिखा हुआ है और वहाँ पे कुछ आई करके भी कुछ होगा, तो मुझे पूरा नहीं पता इसलिए मैंने कुछ ऐसा लिखा हुआ है। ओके, कि जे ए एल से मेरा वर्ड कुछ स्टार्ट होता है और मेरा एंडिंग मेरा वहाँ पे कुछ आई के साथ वहाँ पे कुछ एंडिंग हो रहा है, तो उसके लिए वहाँ पे कमांड लिखा है कि ग्रेप डबल कोट के अंदर जे ए एल डॉट और हैशटैग सिंबल से मैं वहाँ पे आई प्रेस कर रहा हूँ और डबल कोट ओवर करके और एक पर्टिकुलर फाइल में से उसको मैं फाइंड कर रहा हूँ। तो अगर उस फाइल में जो हमने लिखी होगी उस फाइल के अंदर से अगर हमें वो कंटेंट मिल रहा है तो वो कंटेंट मुझे वहाँ पे एज अ Terminal विंडो में रेड कलर की टेक्स्ट के अंदर पूरा टेक्स्ट मुझे वहाँ पे क्या हो जाएगा, रेड कलर का मुझे वहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो ये था ग्रेप कमांड के, उसके साथ आप वहाँ पे पैटर्न को मैच भी करना हो तो पर्टिकुलर टेक्स्ट को लेकर आप वहाँ पे पैटर्न को भी मैच कर सकते हो। तो स्टूडेंट्स ये हमने सारे basic commands देखे कि अपनी फाइल के ऊपर अगर हमें हॉरिजॉन्टली और वर्टिकली अगर कुछ कट करना हो तो कैसे करें, फाइल में से पर्टिकुलर पैटर्न को मैच करना हो तो वो पैटर्न को हम कैसे मैच करें, तो वो सारा कुछ हमने आज के वीडियो के अंदर देखा। तो आई होप जो भी कुछ आपको समझाया गया चैप्टर नंबर सिक्स के practical के बारे में, आई थिंक वो सारा आपको समझ में आ गया होगा। तो नेक्स्ट चैप्टर नंबर सेवन के practical वीडियो के साथ हम जल्दी वापस मिलेंगे। तब तक good bye, take care and thank you all.